Hello friends, welcome to modern classes. दोस्तों, हम लोग सेशन के अंतर्गत सफर संविधान को पढ़ रहे हैं और इस सेशन के अंतर्गत आज हम लोग पढ़ेंगे राष्ट्रपति का शपथ और राष्ट्रपति पर महाभियोग किस किस अनुच्छेद के अंतर्गत आते हैं, इसमें थोड़ा हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। पिछले वीडियो में हम राष्ट्रपति से रिलेटेड ही आपको वीडियो प्रोवाइड कराए हैं, आप उस पर जाकर देख सकते हैं और इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे आपको ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। इससे रिलेटेड हम जो भी पॉइंट लिए हैं डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लेता है, बहुत सारे यहाँ से क्वेश्चन टच करने को आपको दिखेंगे एग्जाम के अंदर, तो आप बड़े ध्यानपूर्वक देखिएगा इसको। देखिए, राष्ट्रपति पर शपथ, राष्ट्रपति का जो शपथ होता है अनुच्छेद साठ के अंतर्गत इसका चर्चा है। कोई भी जब कानूनी पद होता है, है ना, उसका चुनाव होता है और जब चुनाव होता है उसके बाद उसके लिए शपथ दिलाया जाता है। चाहे छोटा से छोटा पद ले लीजिए, आप मुखिया का पद ले लीजिए, चाहे सरपंच का पद ले लीजिए, चाहे कोई भी हो, बीडीसी हो, ब्लॉक प्रमुख हो या राज्यपाल हो, मुख्यमंत्री हो, उप मुख्यमंत्री, जितने भी आपको पद होते हैं सबके लिए किसी न किसी व्यक्ति द्वारा उसको शपथ दिलवाया जाता है। शपथ किस चीज़ का दिलाया जाता है ये भी जान लीजिए। शपथ राष्ट्र के हित के लिए, आप राष्ट्र की सेवा करेंगे, आप राष्ट्र को समर्पण के साथ उसको प्रगति और उन्नति की तरफ ले जाएंगे, इसके लिए वचनबद्ध किया जाता है उनको कि मैं पूरे ईमानदारी के साथ कार्य को करूंगा। उसी प्रकार राष्ट्रपति भी होता है, वो भी शपथ लेता है। अब जितने भी आपको पद बताए हैं अलग-अलग व्यक्ति उसको शपथ दिलवा सकता है। अब यहाँ पर हम राष्ट्रपति की बात करेंगे। यहाँ पे राष्ट्रपति को जो शपथ है, जो सुप्रीम कोर्ट होता है उसका मुख्य न्यायाधीश होता है, वो दिलवाते हैं। आपको हम बता दें, सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश को जोड़कर पूरे चौंतीस होते हैं, पूरे चौंतीस आपको न्यायाधीश होते हैं। एक इसमें मेन होता है, एक मेन निकाल लेंगे तो आपको कितना हो जाएगा, तैंतीस हो गए प्लस एक, जो एक हेड होता है आपका वो मुख्य न्यायाधीश होता है और तीन तैंतीस को अन्य न्यायाधीश होते हैं। तो राष्ट्रपति को जो शपथ है वह आपको मुख्य न्यायाधीश दिलवाएगा। आप लोग कभी देखे होंगे राष्ट्रपति का जो शपथ होता है, टीवी में आप तो लाइव दिखा रहा है, एक साइड में मुख्य न्यायाधीश पढ़ेंगे एक पेपर पर और उसी चीज़ को राष्ट्रपति साइड में आएंगे, उसी को दोहराएंगे। मैं भारत के अखंडता, वही बोलेगा मैं भारत के अखंडता और भारत को विकसित राष्ट्र होने के लिए, वही बोला भारत को विकसित राष्ट्र होने के लिए वचनबद्ध होता हूँ, वही बोला वचनबद्ध होता हूँ। मतलब इस प्रकार से जो वो बोलेगा और वो बना कर नहीं बोलेगा, वो संविधान में लिखित है, पूरा विवरण लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति के शपथ के लिए क्या-क्या चीज़ बुलवाना है और क्या-क्या चीज़ बोलेंगे। वहीं पर प्रधानमंत्री हैं तो प्रधानमंत्री के लिए भी शपथ के लिए व्यवस्था लिखा गया है। वो स-, जब प्रधानमंत्री जब शपथ ग्रहण करेंगे तो उनको वही चीज़ बुलवाया जाएगा जो संविधान में पहले से लिखित तौर पर वर्णित किया गया है।
तो आप यहाँ पर मोटी मोटा ध्यान रख लीजिए कि राष्ट्रपति, जो भारत के राष्ट्रपति की शपथ है, भारत का मुख्य न्यायाधीश इसके द्वारा दिलाया जाता है। क्लियर हो गया ना? बाय the way मुख्य न्यायाधीश नहीं है, उसी दिन उसका तबीयत खराब हो गया, उसी दिन उसको कहीं जाना हो गया, तब कौन शपथ दिलाएगा? ऐसे कंडीशन में जो तैंतीस गो बचे हैं अन्य न्यायाधीश, उनमें से एक किसी को एक मेन चुना जाएगा, तैंतीसों में से एक किसी को उसमें हेड चुना जाएगा और वो आपको उसका शपथ दिलाएगा। अगर मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो अब तैंतीसों में से कोई एक क्या कर सकते हैं, राष्ट्रपति को शपथ दिलवा सकते हैं। और कबो कबो यो क्वेश्चन पूछ देता है कोनो कि यो तैंतीसों नहीं रहा तब, तैंतीसों नहीं रहा तब, तो भारत में जो हाई कोर्ट है, भारत में इतना पच्चीस छब्बीस राज्य है ना, जितने हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है, अब उनमें से किसी को एक मेन हेड चुना जाएगा और उसके द्वारा शपथ दिलवाया जाएगा। ऐसा कंडीशन हो सकता है, अभी तक भारत में ऐसा हुआ नहीं है कि तैंतीसों गायब हो जाए। हैं, कैसे चलेगा भारत का कार्यभार? सुप्रीम कोर्ट तो, तो भ्रष्ट मतलब खत्म हो जाएगा व्यवस्था पूरा, तैंतीसों खत्म हो गया तो ऐसा नहीं होगा। मतलब एक बात रखी गई है, बाय the way कभी ऐसा होता है तो ऐसा कंडीशन में इस प्रकार के नियम लागू हो सकते हैं। तो आपको यहाँ तक क्लियर हो गया ना, उनकी अनुपस्थिति में अन्य न्यायाधीश आपको शपथ दिलवा सकते हैं। अब मेन जगह पे आते हैं, अनुच्छेद इकसठ, राष्ट्रपति पर महाभियोग। महाभियोग भारत के कानून में सबसे कड़ा कानून माना जाता है। जितना भारत का कानून है पूरे संविधान के अंदर ना, सबसे कड़ा कानून माना जाता है महाभियोग लगाना। जिसके ऊपर महाभियोग लग गया, वैसे सबके ऊपर महाभियोग लगता भी नहीं, प्रधानमंत्री पर महाभियोग नहीं लगता है, महाभियोग अच्छे अच्छे पदों पर लगता है। महाभियोग बता देते किन किन पदों पर लगता है, आपको लिखे हैं। महाभियोग आपको राष्ट्रपति पर लग सकता है, उपराष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, सब पर नहीं, मुख्य न्यायाधीश, या हाई कोर्ट के जो भी मुख्य न्यायाधीश को जज बोला जाता है उसके ऊपर लग सकता है, या सीएजी हो गया, सीएजी एक भारत सरकार का आयोग है, विभाग है, उसके ऊपर लगता है। निर्वाचन आयोग जो चुनाव कराता है उसका मेन हेड है, उसको हटाने के लिए ये महाभियोग लग सकता है। या राज्यपाल, जो जिसको राज्य का राष्ट्रपति बोला जाता है उसको राज्यपाल, और भारत का राष्ट्रपति मेन तो ये है, और राज्य का राष्ट्रपति कौन होता है? राज्यपाल होता है। राज्यपाल के अंदर राज्य की पूरी सेनाओं का पावर होता है, और भारत के पूरी सेनाओं का पावर किसके अंदर होता है? राष्ट्रपति के पास। बस इतना ही अंतर है। <clears throat> तो इतने लोगों को हम महाभियोग द्वारा हटा सकते हैं। अब महाभियोग लगता क्यों है? अनहरियो तो महाभियोग लगेगा नहीं। महाभियोग लगने का मतलब हो गया कि उस व्यक्ति को उस पद से हटाना। और हटा कहीं से बाँह खींच के नहीं हटा देबो तू भाग जले, राष्ट्रपति तो बाँह खींच के हटा देबो नहीं हटीबो। ओकरे खातिर कानून बनाया गया है कि आप इस कानून के अंतर्गत ऐसे ऐसे प्रोसेस करेंगे तब हटाया जा सकता है। बात आती है कि आखिर राष्ट्रपति को हटाएं क्यों जाए, क्यों हटा, हटाने के क्या क्या कंडीशंस हैं, किन किन अवस्थाओं को में राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। तो यहाँ पर आपको चैलेंजिंग आते है कि अवस्था को जानना। नंबर वन, जो राष्ट्रपति है अगर वह संविधान के कानून का उल्लंघन करता हो और संविधान में जो भी वर्णित कानून है उसको न मानता हो, अर्थात संविधान के कानून को न मानना, मनमाने ढंग करना, ऐसा राष्ट्रपति देश को बेच भी सकता है, देश के लिए बड़ा नुकसान भी कर सकता है, देश की सेनाओं को गलत जगह पर लगा भी सकता है। जब इतना खतरा पैदा हो जाए, जब राष्ट्रपति के कार्यों से जब देश को खतरा पैदा हो जाए, ऐसा लगे कि देश को खतरा है इस व्यक्ति से, तब उसको हटाने की व्यवस्था भी किया गया है। जबकि देश का सर्वशक्तिमान एक पद है राष्ट्रपति, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली पद माना जाता है, उसको भी हटाने की व्यवस्था है। उसको भी हटाने की जो प्रक्रियाएं होती हैं, उसको हटाने की जो विधियां होती हैं, उसी को महाभियोग कहा जाता है। आ रहा कुछ समझ में? इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, महाभियोग कहते हैं। जो प्रोसेस है, अब महाभियोग के प्रोसेस क्या है, किस प्रकार से लागू होते हैं, आप जान लीजिए इतना कि जो हमारा संसद, लोकसभा तथा राज्यसभा है, ठीक ना, तो लोकसभा में चाहे राज्यसभा, कहीं भी राष्ट्रपति को हटाने के लिए इसको अर्जी लगाया जा सकता है, अर्थात इसके लिए प्रस्ताव पारित किया जा सकता है कहीं भी, या तो लोकसभा में कर लो या तो राज्यसभा में कर लो, लेकिन एक से उठकर दूसरे जगह पर तो जेबे करेगा। पहले मान लीजिए कि लोकसभा में पारित किया गया कि भैया ये जो राष्ट्रपति हैं इस पद के योग्य नहीं हैं, इनके अंदर वो क्वालिटी नहीं है जो देश चला सकता है, देश को मेंटेन रखने की इनके अंदर काबिलियत नहीं है, इनसे देश को खतरा है, इनको हटाया जाए। तो लोकसभा में इस चीज़ को पारित किया गया। और लोकसभा का जितना सीट है, लोकसभा में 545 सीट है, कितना है 545, 545 का एक चौथाई अर्थात 25%, ठीक ना, 545 का 25% जितना संख्या होगा, जितनी भी संख्या होगी, वो लोग राष्ट्रपति के ऊपर महाभियोग लगाने के लिए प्रक्रिया को लागू कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं। अर्थात महाभियोग तब लगेगा जब इतना लोग तैयार होंगे तब, इसके संख्या के बटे चार लोग, जब 25% लोग तैयार हो गए, इनके ऊपर महाभियोग लगना चाहिए, तब उसका प्रोसेस चालू होगा। अगर इससे तनको कम हुए तो महाभियोग नहीं लगे। और मान लो कि हम राष्ट्रपति हैं और हमारे खिलाफ गांव में एक लोग दो लोग बोल रहे हैं, अरे ये खराब पढ़ाओ था, ये अच्छा नहीं पढ़ाओ था, इसे उसे, तब उस चीज़ को नहीं मान्य किया जाएगा। अगर वही लोग उस संख्या का 25 परसेंट लोग बोलने लगे, मान लो कि इस गांव में सौ दो सौ लोग आदमी कहे लगना, अरे नहीं बिल्कुल डांट पढ़ा रहा है, इसको नहीं पढ़ाने आ रहा है, इसको कोई जानकारी नहीं, इस प्रकार से जब चर्चाएं होने लगे, मतलब कहीं ना कहीं कमी जरूर है आपके अंदर, कहीं ना कहीं आपके अंदर खामियां जरूर हैं, तभी इतनी चर्चाएं हो रही हैं, तभी इतने लोग आपके खिलाफ खड़े हो रहे हैं। उसी प्रकार से लोकसभा के अंदर जब 25 परसेंट लोग आपके खिलाफ हो जाएं, तब आपके ऊपर महाभियोग लगने की पूरे पूरे चांसेज है, आपके ऊपर महाभियोग पक्का है लगेगा। अब महाभियोग लगने का मतलब ये हो गया, आपके पद से आपको हटाने की प्रक्रियाएं चालू हो गई, अर्थात आपको अब पद से हटा दिया हटा दिया जाएगा। आपको जो भी राष्ट्रपति का पद है उसको हटाने की अब प्रक्रिया चालू हो गई है। अब प्रक्रिया चालू हो गई, पूर्ण रूप से लागू कब होगा? पूर्ण रूप से लागू तब होगा जब इस पूरे सीट का 245 जो सीट है उसका अगर आपको दो बटे तीन संख्या लो, अर्थात दो बटे तीन भाग पूरी तरह से वोटिंग कर दे, उसमें वोट होता है, ऐसे नहीं राष्ट्रपति हट सकता है, तनके हम हटा दिए। 545 का दो बटे तीन जितनी संख्याएं आएंगी, 545 का दो बटे तीन जितनी संख्या आएंगी, जब उतना लोग वोटिंग आपके खिलाफ कर दिए तो अब संसद से आप बाहर हो गए, अब आप लोकसभा में नहीं जा सकते हैं। किसमें नहीं जा सकते हैं? लोकसभा आपको लात मारकर बाहर कर दिया, आप लोकसभा में चरण तक नहीं रख सकते हैं, अर्थात लोकसभा का आपसे पूरा अधिकार समाप्त हो गया, क्योंकि इतना लोगों ने आपके खिलाफ वोटिंग कर कर आपके ऊपर महाभियोग लगाकर सेवा समाप्त। महाभियोग जब राष्ट्रपति पर लग रहा था, दो चार दिन का समय दिया जाता है, सोचा विचारा जाए भाई कहीं किसी से मिस्टेक ना हो जाए, एक ही दिन में नहीं महाभियोग लग जाता है, उसके लिए टाइम लगता है, दो चार दिन का टाइम लगता है, उसके ऊपर सोच विचार थिंकिंग होती है, उसमें मीटिंग बैठता है, आखिर इसने गलती क्या किया है, कितनी बड़ी गलतियाँ किया है, इसको हटाना उचित है कि नहीं। उसके बाद जाकर पूर्ण रूप से जब इतनी संख्या दो बटे तीन संख्या वोट कर दिया, तब जाकर राष्ट्रपति को क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं। राष्ट्रपति तो लोकसभा से हट गया ना, लेकिन अभी राज्यसभा में उसका अधिकार है। अब अब यही लोग अब इसी चीज़ को राष्ट्रपति को हटाने के लिए अब इसी प्रक्रिया को राज्यसभा में भी लागू किया जाएगा, इसी प्रक्रिया को राज्यसभा में भी लागू करेंगे और राज्यसभा के अंदर भी कम से कम महाभियोग को चालू करने के लिए एक बटे चार, एक बटे चार भाग को लोग होने चाहिए। अर्थात यहाँ पर 245 सीटें हैं राज्यसभा में, उसमें कम से कम उसका एक बटे था, उसका भी 25 परसेंट लोग को उसके विरोध में होना चाहिए ताकि उसके ऊपर महाभियोग लगे। अब राज्यसभा में भी अगर वोटिंग हुआ और दो बटे तीन संख्या उसके विरोध में खड़ी हो गई, कितना, दो बटे तीन संख्या अगर उसके विरोध में खड़ी हो गई, तब यहाँ से भी लतिया दिए जाएंगे, यहाँ से भी बाहर, आउट, राज्यसभा से बाहर। जब दोनों जगह से बाहर तब कहाँ जीवा, घरे आओ। राष्ट्रपति बिल्कुल निहंगा, अब कहीं भी नहीं बैठ सकता राष्ट्रपति, हर एक जगह से क्या होंगे, बाहर हो गए। इस प्रकार से राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है। और राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया आपको अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अमेरिका अर्थात अमेरिका में भी इसी प्रकार से प्रोसेस किया जा रहा होगा। अमेरिका के संविधान से लेने का मतलब क्या हुआ, अमेरिका में भी राष्ट्रपति को हटाने के लिए यही नियम कानून लगाया जा रहा होगा जो अभी फ़िलहाल हमारे देश में लागू है, ठीक ना। तो ये टोटल आपको राष्ट्रपति पर महाभियोग कैसे लगता है आपको बताने का प्रयास किए। अब ये लोकसभा के जब पारित हो गया, जब लोकसभा से राष्ट्रपति बाहर हो गए तो दूसरे दिन नहीं लगी, ओकरे चौदह दिन बाद राज्यसभा में लगता है, ये भी ध्यान देना है। उसके चौदह दिन बाद राज्यसभा में इसी चीज़ को लागू किया जाता है और चौदह दिन बाद फिर वहाँ से भी राष्ट्रपति को निलंबित किया जाता है उनके पद से। यही प्रक्रिया केवल राष्ट्रपति के साथ नहीं होता है, यह प्रक्रिया जितना पद हम बताएं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, सीएजी हो गया, निर्वाचन आयोग हो गया, चाहे आपका राज्यपाल हो गया, इन सभी पर महाभियोग की प्रक्रिया लगाई जाती है। महाभियोग एक ऐसा कड़ा कानून है भारत के अंदर जिसमें उसके पद की गरिमा, उसके मान मर्यादा, सब कुछ चीज़ का उसका हनन कर लिया जाता है। उसका ऐसा लगता है कि मरने के समान है, मेरा कोई सम्मान नहीं, महाभियोग लगता है, क्योंकि उसको पद पर रहते उसको पद से हटा देना कैसा लगेगा। थोड़े सामने खाना का थाली दे हल और जेहूँ चल ऐसे उठावे खींच लें, कैसे लगी, कैसा लगेगा? वैसा ही बैड लगता है उस पद की गरिमा जब समाप्त की जाती है। तो आज की वीडियो में हमने आपको यही बताने का प्रयास किया कि जो राष्ट्रपति का जो पद है उसको हम लोग शपथ कैसे दिलाते हैं, उस पर महाभियोग कैसे लगते हैं, आपको क्लियर समझ में आया होगा। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।